नमस्कार दोस्तों, मैं अमरनाथ कुमार। ये सुनिए,
ज्यादा से ज्यादा ये मेरा क्या कर लेंगे भाई? नहीं नहीं बताइए क्या कर लेंगे? अरे हम तो फकीर आदमी हैं, झोला लेके चल पड़ेंगे जी।
ये जाए चाहे ना जाए, ये झोला उठाए चाहे ना उठाए, नौबत ही नहीं आएगी, क्योंकि ये उन्होंने अपनी जिंदगी जी ली है, इनका आप कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, झोला उठा के जाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन दूसरा, दूसरा झोला उठा के जा चुका है, देश लूट के जा चुका है, देश के पैसा को बाहर भेज चुका है, लंदन में घर खरीद चुका है, सिंगापुर में कंपनी बना चुका है और मॉरिशस में कंपनी बना चुका है। मैं व्यापारी मित्र की बात कर रहा हूं, कुछ भी तो नहीं था। इस तरह का बिजनेस तो मैं भी करना चाहूंगा, आप भी करना चाहेंगे। अपना कुछ भी नहीं है। मुख्यमंत्री से दोस्ती करो, मुख्यमंत्री को बोलो कि मैं एक पोर्ट बनाना चाहता हूं, बंदरगाह बनाऊंगा, मैं डेवलप करूंगा, तो मुख्यमंत्री तुम्हें जमीन दे देगा फ्री में चाहे सस्ते में, एक रुपए के लीज पे। अब आपके पास जमीन का कागज आ गया, बैंक के पास जाइए, बोलिए कि मेरे को सरकार मदद कर रही है, मुझे तो मुख्यमंत्री साहब की मेहरबानी है, मुझे पोर्ट बनाना है, उन्होंने इतना एकड़ जमीन दिया है मुझे, आप मुझे पैसे दीजिए डेवलप करने के लिए। बैंक वाला आनाकानी किया तो मुख्यमंत्री के पास दौड़ा हुआ जाओ कि सर पैसा नहीं दे रहा है। फिर मुख्यमंत्री जी बैंक वाला के ऊपर दबाव डालेंगे, दे दो यार, कोई चिंता की बात नहीं है। चाहे दूसरे व्यापारी मित्रों को थोड़ा थोड़ा करके दिलवा के पोर्ट डेवलप हो जाएगा। जब पोर्ट आ जाएगा तो दूसरे लोग भी उसमें पैसा लगाने लगेंगे और इस तरह से बिजनेस आगे बढ़ेगा। उसका अपना कुछ नहीं है। जो लोन के पैसे मिले उसमें से कुछ पैसा बाहर भेज दो, साइफन कर दो, उसमें से निकालते जाओ, फिर घाटा दिखाओ, फिर नुकसान हो गया, बैंकों के पैसा चुकाने की स्थिति में मत रहो, लगेगा एनपीए हो जाएगा, फिर दो चार लाख करोड़ आपके माफ हो जाएगा। यही हुआ इस देश में। और व्यापारी मित्र ने यही किया। व्यापारी मित्र दोस्ती किया, व्यापारी मित्र ने कब्जे में लिया, फिर धीरे धीरे करके उससे सरकारी संपत्तियों पे कब्जा करता गया, सरकारी संपत्तियों का ठेका लेता गया और उन सरकारी संपत्तियों पे लोन लेता गया। किससे? सरकारी बैंकों से, एलआईसी से और दूसरे संस्थानों से। फिर आईपीओ लाया, share बाजार में घुसा और share बाजार में भी मैनिपुलेशन किया, जो hindenburg की रिपोर्ट है। इस वीडियो को अंत तक देखिए, तो फिर आपको समझ में आएगा कि मैं क्या कह रहा हूं। दुनिया में कोई भी बिजनेसमैन इस तरह से आगे नहीं बढ़ा है। नंबर वन पे है लुइस विटान का मालिक आर्नोल्ड बर्नाल्ड, और उनका देखिए कि दो सौ बारह बिलियन डॉलर कैसे पहुंचा। उनका ग्राफ देखिए, ये ग्राफ और उनका फोटो और आज का नेटवर्थ है वो देखिए।
और दूसरा है ये एलन मस्क, उसका ग्राफ देखिए, उसका नेटवर्क देखिए, वो कैसे बढ़ा। एलन मस्क बढ़ा क्योंकि उन्होंने टेस्ला कंपनी, उनकी कार बिजली वाली बहुत तेजी से बढ़ी और बहुत फेमस हुआ। और सबसे ज्यादा फेमस हुआ उनका स्पेस एक्स रॉकेट, जो जमीन से ऊपर उठता है, पेलोड को ऊपर छोड़ के फिर वापस लैंड कर जाता है, बूस्टर रॉकेट उसका जमीन पे। और अब पूरा अमेरिका उसके ऊपर डिपेंडेंट है, विश्व के बहुत सारे लोग उनसे सारा कुछ भेजा जा रहा है। और एलन मस्क का रॉकेट ही अब स्पेस सेंटर तक सामान पहुंचाता है। तो आप समझ सकते हैं कि क्यों नहीं बढ़ेगा उसका बिजनेस। लेकिन हमारे व्यापारी मित्र ने क्या बनाया, लॉरियल की मालकिन, जो लॉरियल की मालकिन है, जो लॉरियल जानते हैं, जो प्रोडक्ट बनाते हैं, फेस प्रोडक्ट और ब्यूटी प्रोडक्ट बनाते हैं, तो वो खानदानी बिजनेस है उनका, वो भी इस तरह से नहीं बढ़ा। तेजी से बढ़ने वाले में हमारे दोनों व्यापारी मित्र हैं इंडिया वाला, दोनों का ग्राफ तेजी से बढ़ा, बहुत तेजी से। आप रिसर्च करिए, ये ग्राफ यहां लगा रहा हूं, फिर आपको समझ में आएगा कि दोनों का ग्राफ इस तरह से कैसे बढ़ा। और तभी बढ़ा जब ये महामानव प्रधानमंत्री बने, और महामानव के बनते ही इस तरह से ग्राफ बढ़ा। और ये झोला उठा के जाने की नौबत आ गई है, जो झोला उठा के जब हम चले जाएंगे वो उसकी नौबत आ गई है। ये लोगों ने अपना ठिकाना बाहर बना लिया है। मुकेश अंबानी ने अपनी लंदन में घर बना ही चुके हैं, ये भाई साहब भी सिंगापुर में ऑफिस खोल चुके हैं, लंदन में खोल चुके हैं, मॉरिशस में खोल चुके हैं। एक सौ सैंतालीस बिलियन की संपत्ति हो गई थी, एक सौ सैंतालीस बिलियन डॉलर की, बारह चौदह लाख रुपए, चौदह लाख करोड़ की, वो घट के मात्र रह गया है चौवन, चार लाख करोड़ की संपत्ति रह गई है। तो आठ से नौ लाख करोड़ रुपए कहां गए, किसके डूबे? जो इनके कंपनी में पैसा लगा रखा था। आम आदमी बहुत कम लगा रखा था, वो थोड़ा बहुत पैसा होता है लोगों के पास, बैंकों के पैसे बहुत थे और उनके पैसे अब धीरे धीरे खत्म हो रहे हैं, माइनस में जा रहा है। बैंकों के share तेजी से नीचे गिर रहे हैं। sharemarket आज ऊपर था, फिर भी भाई साहब माइनस में गए, नुकसान में गए। तो आप समझ सकते हैं कैसी कैसी बातें करते थे। ये भी सुनिए ये क्या कह रहे थे महामानव।
भाइयों बहनों, जब कभी खबरें सुनते थे कि किसी के घर में रेड लगी तो बिस्तर के नीचे से करोड़ों करोड़ों रुपए मिल गए। ये पैसे किसके थे भाई? ये पैसे किसके हैं? ये पैसे किसके हैं?
क्या अब पैसे नहीं निकल रहे हैं? जगह जगह पैसे पकड़ाए हैं, भर भर के पकड़ाए हैं, ट्रक में पकड़ाए हैं, करोड़ों रुपए कैश, सोना, गुटखा व्यापारी से कानपुर में पैसा मिलता है, इत्र व्यापारी से पैसा मिलता है, और ट्रक के ट्रक सीप भर के, जहाज भर भर के ड्रग्स आ रहे हैं, तीस हजार करोड़ के ड्रग्स, चालीस हजार करोड़ के ड्रग्स आ रहे हैं। तो ये जो बातें करना, बड़ी बड़ी बातें करना, एकदम पीस पीस के बातें करना, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हुआ क्या? सब कुछ लूट चुका है, देश लूट चुका है, आप लूट चुके हैं, आपकी संपत्ति लूट चुकी है, और वो झोला झोला उठाकर जा रहा है या जा चुका है। बिहार में शिक्षा व्यवस्था ध्वस्त, यूपी में शिक्षा व्यवस्था ध्वस्त, कॉलेज में प्रोफेसर नहीं है, कॉलेज के बिल्डिंग गिर गया, स्कूल के बिल्डिंग गिर गया, आपके बच्चों के पढ़ने के लिए कुछ नहीं है, आप क्या कर रहे हैं? महामानव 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 चिल्ला रहे हैं, यही तो कर रहे हैं, नारे लगाते हैं। पार्लियामेंट में लोग मेज थपथपाते हैं, वहां भी नारे लगाते हैं, महामानव महामानव महामानव। क्या महामानव ने क्या कर दिया है? कहां पहुंचा दिया इस देश को? कौन सा ऐसा करती मार लिया महामानव ने? सब कुछ तो चौपट कर दिया है। और हम सब जाति में बट बट के, धर्म में बट के अपने देश का नुकसान कर रहे हैं, अपने बच्चों का भविष्य बिगाड़ रहे हैं। लालची लोग महामानव के साथ जुड़ा हुआ है, देश का नुकसान कर रहा है, देश को लूट रहा है। अभी भी समय है, दलाल मीडिया आपको साथ नहीं दे रहा, आपके लिए काम नहीं कर रहा है, वो आज भी महामानव के पीछे है, महामानव को साथ दे रहा है, उसी के सुर में सुर मिला रहा है और गालियां भी सुन रहा है। आप सब रोज गालियां देते हैं उसको। तो आपके पास कुछ है नहीं, आपके पास इंटरनेशनल मीडिया है, उसके ऊपर इनकम टैक्स का रेट पड़ रहा है। इंटरनेशनल मीडिया डॉक्यूमेंट्री डॉक्यूमेंट्री बनाता है तो उसको बैन कर दिया जाता है, उसको भी कहा जाता है कि वो भेदभाव कर रहा है। तो मीडिया है नहीं, आपके पास कोई बोलने वाला नहीं है, आपके लिए कोई बोलने वाला नहीं है। अगर एक का दुक्का नेता है तो आप उससे जुड़ना नहीं चाहते। आपको एक नेता चुनना पड़ेगा, एक मजबूत नेता चुनना पड़ेगा, एक विश्वासी नेता चुनना पड़ेगा और एक ही चुनना पड़ेगा। लोकसभा का चुनाव के लिए सिर्फ एक को ही चुनना पड़ेगा। आपको क्षेत्रीय नेताओं को भूलकर एक के साथ जुड़ के आगे बढ़ना पड़ेगा और तभी आप इस महामानव को हरा पाएंगे और देश को आगे बढ़ा पाएंगे। बहुत पीछे चले गए हैं, आजादी के पीछे चले गए आप, उन्नीस सौ सैंतालीस से भी पीछे चले गए हैं और बहुत नुकसान हो चुका है। उसका कुछ नहीं बिगड़ा है व्यापारी मित्र का, वो जीरो था और जीरो से लाख करोड़ गुना ज्यादा कमा चुका है वो। उसने जितना निकालना था साइफन करके विदेशों में पैसा भेज चुका है, तो उसको कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। वो एक बार यहां से निकल गया इंडिया से तो उसको वापस भी नहीं ला पाएंगे।
आज तक जितने भी गए हैं उसमें से किसी को नहीं ला पाए। और ये वाला महामानव जो कहते थे कि हम झोला उठा के चल देंगे, ये फकीर, इनको जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इनका कुछ है नहीं। ये देश में रहेंगे और अपनी जिंदगी जी चुके हैं, तो आपको पता ही कितने दिन ये झोला उठा के रहने और जाने के लायक है। आपको समझना है। अभी भी समय है, आंखें खोलें और ढंग से सोचते हुए कोई एक विकल्प चुने और उस विकल्प के साथ जाएं। वीडियो share करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो का अपडेट। जय हिंद, जय भारत।